हिंदू पंचांग के अनुसार हर वर्ष चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से हिंदू नव वर्ष की शुरुआत होती है। महाराष्ट्र में मुख्य रूप से हिंदू नव वर्ष, जिसे नव संवत्सर भी कहा जाता है, Gudi padwa के रूप में मनाया जाता है। Gudi padwa का भारत के दक्षिणी राज्यों में उगादी के नाम से भी जाना जाता है। Gudi padwa दो शब्दों से मिलकर बना है। गुड़ी शब्द का अर्थ होता है विजय पताका और पड़वा का अर्थ होता है प्रतिपदा तिथि से। चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि यानी Gudi padwa के मौके पर लोग अपने घर में विजय पताका के रूप में गुड़ी सजाते हैं और उत्साह के साथ इसे मनाया जाता है। ऐसे मान्यता है कि Gudi padwa पर्व को मनाने पर घर में सुख और समृद्धि आती है और घर की नकारात्मक ऊर्जाएं खत्म हो जाती हैं। आइए जानते हैं Gudi padwa के त्योहार को क्यों और कैसे मनाया जाता है। Gudi padwa पर लोग अपने घरों की सफाई करके मुख्य द्वार पर रंगोली बनाई जाती है और आम या अशोक के पत्तों से अपने घर में तोरण बांधते हैं। घर के आगे एक झंडा लगाया जाता है और इसके अलावा एक बर्तन पर स्वस्तिक बनाकर उस पर रेशम का कपड़ीढ़ा लपेट कर रखा जाता है। इस दिन सूर्यदेव की आराधना के साथ ही सुंदरकांड, राम रक्षा स्रोत और देवी भगवती की पूजा एवं मंत्रों का जप किया जाता है। अच्छे स्वास्थ्य की कामना से नीम की कोपल गुड़ के साथ खाई जाती है। ऐसी परंपरा है कि Gudi padwa पर लोग नीम के पत्ते खाते हैं। मान्यता है कि Gudi padwa पर नीम की पत्तियों का सेवन करने से खून साफ होता है और रोगों से मुक्ति मिलती है। Gudi padwa पर सूर्यदेव की विशेष पूजा आराधना की जा जाती है। ऐसी मान्यता है कि जो लोग Gudi padwa पर सूर्यदेव की उपासना करते हैं उन्हें आरोग्य, अच्छी सेहत और सुख समृद्धि मिलती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।